बंगे वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आते, मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजेगी, ये न कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की, जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुट हो रहे थे, सिवाए एक शक्स के, क्यूंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं उसका नाम था मंगा, घर के किसी स्यानी आद्मी को बला लो, स्याना यह जी मैं, वो तो उस दिन ऐसी मच्चों के साथ थोड़ा हुआ, जिंदगी की हर दोड में अबवल, योर इजेक्टी परिवार का सबसे लाइक लाड़ा, ताम ताम कुछ करना ने, सारा दिन जरते ही हाथों का तो पता नहीं, पर उसके पैरों में जादू था, पैसे नहीं ले सकते जी, दादी कैती है, इससे शफा चली जाती है, क्या तुम नुकरी करोगे, बंदूग मिलेगी जी, तो डंडा बगएरा, अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वो, और एक दिन उसे अपन राजकुमारी भी मिल गई, राजकुमारी, कौट सर्गी, पिसे कानी सुनी है, चिपचप सुन, आपके गाउं में दिल लग गया जी, राज आती लड़कियों को ना यहां रोपने से सर फट जाते हैं, नकुगडा ही है, वे, मार नहीं, तेरे रग में रगने जाओ, तो उ आपको गलत फैमी हुई है, अंग्रेज बुरे लोग नहीं है, महाराजा के हुकम के मुताबिक आप सब को जाओं खाली करना पड़ेगा, गांधी जी ने कहा है, कानून से बढ़ कर कुछ नहीं होता है, कानून से बढ़ काजा होता है, लाला जी, सारा कुसूर मंगे का है, जिंदरी हार ले, बहुत बुरा किया मंगे नहीं, मैं मंगे नहीं शट्डू का दिया उखने हमको, तुझे क्या लगता है, तुम लोग की तकलीफ का इसास नहीं मुझे, अगर तुझे तकलीफ का हसास ता नहीं, तो अंग्रेजों के ताल बेना चाड़ता तू, तो बड जातर लड़ जातू, अपनी जिद पे घर जातू, तुझे जातर लड़ जातू, अपनी जिद पे घर जातू, तुझे जातर लड़ जातू, अपनी जिद पे घर जातू, तुझे जातर लड़ जातर लड़ जातू, अपनी जिद पे घर जातू, तुझे जातर लड़ जा झाल झाल